हेलो बच्चों लोग, कैसे हो आप सब लोग? आइए बहुत अच्छे होंगे। तो बच्चों आज के वीडियो में मैं आपके लिए SASMO Olympiads के फॉर्म्स की डिटेल को लेके पूरी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। हम एक वीडियो पहले भी बना चुके हैं, उसके अंदर मैंने आपको Singapore Olympiads के बारे में बताया था कि Singapore Olympiads क्या होते हैं, क्या उनके रिकॉग्नाइजेशन है, क्या वैल्यूज हैं, इन सब पे हम बात पहले कर चुके हैं। आज हम टोटल बात करेंगे कैसे आपको फॉर्म भरना है, कैसे आपको एग्जाम देना है और कैसे अप्रोच करना है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको एक वेबसाइट भी बताई थी Singapore Olympiads की, लेकिन वहां पर एशियन स्टूडेंट जो हैं, मतलब इंडियन स्टूडेंट जो हैं, वो वहां पर जाकर फॉर्म फिल नहीं कर सकते बिकॉज वो वेबसाइट टोटली Singapore स्टूडेंट्स के लिए है। तो आज हम बात करेंगे कि भैया इंडियन स्टूडेंट्स को कैसे अप्लाई करना है। बहुत सारे बच्चों का कंफ्यूजन था, मेरे पास मैसेजेस भी आ रहे थे कि सर हम फॉर्म कैसे भरें, कैसे हम अप्लाई करें, हमें तो आइडिया ही नहीं लग रहा। उन सभी बच्चों के लिए ये बहुत ही प्यारी इंफॉर्मेशन है, वीडियो का एंड तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात बताता हूं, देखो अपना maths olympiad होता है SASMO, इसके रिकॉग्नाइजेशन बहुत अच्छे हैं, वैल्यूज बहुत अच्छी हैं और इसके जो अचीवमेंट्स हैं वो भी बहुत ज्यादा है। जैसे आप जितने भी आईआईटीज के टॉपर देखोगे, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने SASMO olympiad क्लियर किया हुआ है। तो अगर आप नीट की तरफ, जेई की तरफ जाना चाह रहे हो तो आपकी रिकॉग्नाइजेशन के लिए बहुत अच्छा स्टेप है कि आप SASMO olympiad जरूर दो, बिकॉज इसके पेपर्स आप देखिएगा बहुत अच्छे क्वेश्चंस आते हैं। इसमें जो भी कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं उन सब के बारे में मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि कैसे आप लेवल वन क्वालिफाई कर सकते हो, लेवल टू के लिए आप आगे जा सकते हो। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको Singapore olympiad की वेबसाइट पे ही लेके चलता हूं। यहां पर बच्चों आप देखिए, आ, मैं आपको यहां पर वेबसाइट के पास लेके चल रहा हूं। ये बच्चों sasmo डॉट एस जी करके वेबसाइट है, Singapore and Asian school mathematics olympiad. यहां पर हमने बात करी थी, ठीक है, और यहां पर अब हम बात करने वाले हैं कि भैया कैसे अब आप इस एग्जाम को दे सकते हो। तो उसके लिए इंडियन स्टूडेंट्स के लिए जो बच्चों वेबसाइट है वो है olympiad इंडिया डॉट इन। इस पर जाके बच्चों आप विजिट कर सकते हो। यहां पर बच्चों मैं आपको बताता हूं, जितने भी आप यहां पर देखोगे, जैसे आप वेबसाइट विजिट करोगे तो बहुत सारे जो Olympiads होते हैं जो इंडियन स्टूडेंट्स देते हैं फॉरेन कंट्रीज के, वो यहां पर आपको दिख रहे होंगे। SASMO हो गया, बांडा हो गया, I M O C S E A हो गया, I M O C S E A हो गया, ठीक है, I S O, ठीक है। उसके बाद ये जो सारे एग्जाम हैं ये आप यहां से फॉर्म भर सकते हो। तो अभी जो है करंट एग्जाम वो है SASMO 2024, यहां पर अवेलेबल है। इसके फॉर्म्स आप यहां से भर सकते हो। अब कैसे फॉर्म भरना है तो यहां पर चलिए शुरू करते हैं। ओवरव्यू बच्चों यहां पर आपने देख ही चुका, देख ही चुके कि 2006 में ये क्रिएट हुआ था SASMO, और ये क्यों क्रिएट किया गया था वो भी मैंने आपको बताया कि भैया मैथ्स के जो स्टूडेंट्स थे, मैथ्स लवर्स थे, उनकी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करने के लिए, भैया उनको रिकॉग्नाइजेशन देने के लिए ये एग्जाम जो है वो कंडक्ट कराया गया था। बिल्कुल आपके स्कूल सिलेबस से रिलेटेड ही होता है।
फॉर्मेट भी मैंने आपको बता देता हूँ, वन टू सिक्स तक प्राइमरी माना जाता है, वन टू फोर स्टूडेंट्स, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर इलेवन ट्वेल्थ हैं उनको जूनियर माना जाता है, ठीक है, सेकेंडरी माना जाता है अपने पास नाइन टेन टेंथ वालों को। दो सेक्शन आते हैं, section A section B. Section A होता है वो फिफ्टीन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं और सेक्शन बी में टेन नॉन रूटीन क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। फिफ्टीन जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके रूटीन क्वेश्चन होते हैं और टेन क्वेश्चन जो होते हैं वो नॉन रूटीन क्वेश्चन होते हैं। टोटल 85 पॉइंट्स आपको मिलते हैं, ठीक है, और 15 पॉइंट्स आपको पहले ही दे दिए जाते हैं जिससे कोई भी बच्चा नेगेटिव मार्क्स स्कोर ना करे, ठीक है। अवार्ड्स की बात करें तो परफेक्ट स्कोरर अवार्ड इसमें मिलता है, गोल्ड मेडल मिलता है, सिल्वर मेडल मिलता है, ब्रॉन्ज मेडल मिलता है, ठीक है। और जो टॉप फोर्टी स्टूडेंट्स होते हैं, फोर्टी परसेंट स्टूडेंट्स, उनको सर्टिफिकेट्स मिलता है, ठीक है। और जो टॉप एट परसेंट होते हैं उनको गोल्ड मिलता है, देन उसके बाद नेक्स्ट ट्वेल्व परसेंट होते हैं उनको सिल्वर मिलता है और नेक्स्ट ट्वेंटी परसेंट जो बच्चे होते हैं उनको ब्रॉन्ज मेडल मिलता है। ये वाली बात हमने आपको कर ही ली है, ठीक है। सिलेबस की बात कर लें, सिलेबस के लिए यहाँ पर ये दे रखा है, आप वेबसाइट का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे तो वहां से भी आप फिल कर सकते हो। अब देखो शेड्यूल जो है आपका फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल को एग्जाम है, तब तक आपके बोर्ड्स के एग्जाम भी ओवर हो जाएंगे, आप आराम से अच्छे से तैयारी करके भी दे सकते हो। रजिस्ट्रेशन फीस ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज है और रजिस्ट्रेशन क्लोज होने की डेट, इसको बहुत अच्छे से मार्क करना, क्लोज होने की registration date fifteenth of March है। फिफ्टींथ ऑफ मार्च से पहले आप सभी लोगों को रजिस्ट्रेशन करने हैं। बहुत सारे बच्चों के एग्जाम चल रहे हैं, इसीलिए हमें ये वीडियो अभी डालना पड़ा कि भैया रजिस्ट्रेशन की एंड डेट आ गई है, बहुत ही नजदीक है, पंद्रह दिन बचे हैं, इसके अंदर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अब रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको SASMO की वेबसाइट से नहीं करना, आपको olympiad dot in, olympiad India dot in की वेबसाइट से करना है। यहां पर बच्चों आप रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर सकते हो और रजिस्टर नाउ पर क्लिक करने के बाद ऐसा पेज यहां पर ओपन होगा, ठीक है। और एक सेकंड वापस जाते हैं, रजिस्ट्रेशन नाउ पे यहाँ पर क्लिक करना है अपने को SASMO की वेबसाइट पे, ठीक है। तो यहाँ पर आप अगर SASMO को ऐड करते हो तो यहाँ पर ऐड टू कार्ट हो जाएगा, या फिर आप बाय नाउ के ऑप्शन पर भी जा सकते हो, ठीक है। और बाय नाउ के ऑप्शन पर जाने के बाद बच्चों यहाँ पर ही आपके कार्ट में ऐड हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी सारी डिटेल्स भरनी है कि भैया स्कूल का नेम क्या है, आप करंट कौन सी क्लास में हो, जैसे आप अभी नाइन्थ के एग्जाम दे रहे हो तो आपको नाइन्थ क्लास भरनी है। First name, last name, school का नेम, डेट ऑफ बर्थ भरनी है, ग्रेड आपको भरनी है, पेरेंट नेम भरना है, स्ट्रीट एड्रेस, टाउन, सिटी, ठीक है, ईमेल एड्रेस, फिर एग्जिस्टिंग स्टूडेंट यहाँ पर है, रेफर बाई समवन, आप ऐसे भर सकते हो, स्कूल भर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर आप जैसे ही ये सारी डिटेल भर दोगे तो आपको ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पर पेमेंट करना है और डिटेल्स बच्चों आपको सारी यहाँ पर olympiad dot India dot in website पर मिल जाएंगी। तो आई होप आपको ये फॉर्म्स की डिटेल तो समझ आ गई होगी कि भैया आपको क्या करना है, आपको जाना है olympiad डॉट इन की वेबसाइट पर और वहां पर जाके बच्चों आपको क्या करना है, फॉर्म भरना है, जिससे आप सारी डिटेल्स वहां पर देख सकते हो। वेबसाइट का नाम वापस से बता देता हूं, olympiad इंडिया डॉट इन।
तो यहाँ तक की बातें मैंने आपको बता दी कि कैसे आपको डिटेल्स फिल करनी है, ठीक है। और अगर आपको कहीं भी डिफिकल्टी लगे फॉर्म फिल करने में या कोई एग्जाम रिलेटेड आपको आ, कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप जो इंडिया मैनेजर हैं SASMO के उनको भी कनेक्ट कर सकते हो, मिस्टर रूपेंद्र दुबे, और इनका ये नंबर है। ये आपको आ, SASMO की वेबसाइट पर भी बंदा मिल जाएंगे। आ, अगर आप SASMO की वेबसाइट पर जाते हो, वहाँ पर विजिट करोगे तो वहाँ पर भी आपको विजुअल हो जाएगा कि भैया जो इंडिया मैनेजर हैं वो रूपेंद्र दुबे हैं, उनका ये नंबर है, उनसे आप कनेक्ट कर सकते हो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो। I hope आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। ऐसे ही अमेजिंग सेशंस हम आपके लिए और लाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। Thank you.